नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नींद के बारे में कि नींद का हमारी kidney failure से क्या रिलेशनशिप है। आपके माइंड में भी क्वेश्चन आ रहा होगा कि नींद का और kidney failure का क्या रिलेशनशिप हो सकता है। मैं आपको वही समझाने की कोशिश करूंगा इस वीडियो के अंदर। तो पहले शुरुआत करते हैं एक छोटे से क्वेश्चन के साथ। वो क्वेश्चन मेरे लिए नहीं है, वो आप सभी के लिए है। आपने एक ह्यूमन को, एक इंसान को 100 साल तक जीते हुए देखा होगा। क्या आपने किसी लोहे की गाड़ी को या फिर आपने किसी बिल्डिंग को जो लोहे की बनी है, सीमेंट की बनी है, ईंटों की बनी है, 100 साल ढंग से चलते हुए देखा है? नहीं देखा होगा। इसके पीछे कारण है कि ह्यूमन बॉडी में एक मैकेनिज्म होता है जिसमें हम रोज़ अपने आप को रिपेयर करते हैं और ये होता है Anabolic प्रोसेस की हेल्प से। जब हम छोटे होते, छोटे से हम बड़े हो रहे होते हैं तो हमारी बॉडी में Anabolic एक्टिविटीज़ ज़्यादा हो रही होती हैं, इसी वजह से हमारी बॉडी ग्रो करती है टीन एज तक। टीन एज के जाने के बाद 30 तक, 40 तक हमारी बॉडी एक स्टेबल में चलती है जहाँ पे Anabolic एक्टिविटी और Catabolic activity almost same level की हो रही होती है, तो हमारी बॉडी बहुत स्टेबल रहती है। पर जैसे ही हम फोर्टीज़ को क्रॉस करना शुरू करते हैं, हमारी बॉडी में Catabolic यानी बॉडी की टूटन फूटन की, बुढ़ापे होने की जो प्रोसेस है वो फास्ट होना शुरू हो जाता है। और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है Catabolic एक्टिविटी ज़्यादा होती है और Anabolic बॉडी को बनाने वाली एक्टिविटीज़ कम होती है और हमारे शरीर के अंदर एजिंग होनी शुरू होती है। मगर ये उम्र के साथ है, मगर ये दिन के अंदर भी होता है। जैसे हम दिन में उठते हैं, काम करते हैं, बातें करते हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, किचन में काम कर रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं, तो बॉडी में Catabolic, बॉडी के टूटने की एक्टिविटी ज़्यादा हो रही होती है, इसलिए शाम तक आपकी बॉडी बिल्कुल थक जाती है। आप एक ऐसा काम करते हो जिससे आपकी बॉडी अगले दिन बिल्कुल चार्ज मिलती है, वो है नींद। आपकी जब आप सोते हो तो आपकी बॉडी के अंदर Anabolic एक्टिविटीज़ बढ़ जाती हैं, इसलिए जब भी आप थकते हो, आराम करते हो, बॉडी एकदम रिचार्ज हो जाती है। तो ये जो साइकिल है डिस्चार्ज होने की और रिचार्ज होने की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब बॉडी डिस्चार्ज हो रही है तो उसे रिचार्ज भी पूरा चाहिए होता है, और रिचार्ज कब होता है? जब हम सोते हैं। सोते समय हमारी बॉडी में Anabolic एक्टिविटीज़ बढ़ जाती हैं और यही हमको लंबा जीने की काबिलियत भी देती है। अगर हमारी बॉडी में Anabolic एक्टिविटीज़ ना हो तो हम इतना लंबा सर्वाइव नहीं कर सकते। और अगर आप पूरे के पूरे एनिमल किंगडम में जाके देखोगे, जो भी एनिमल बहुत लंबा जीता है, आपने ध्यान देखा होगा कि उसकी जो स्लीप है, उसकी जो मूवमेंट्स है वो कम होती हैं। स्लीप ज़्यादा होती है, मूवमेंट्स कम होती हैं। तो आपने अपनी बॉडी के अंदर नींद की कंसेप्ट को समझा। अब इस कंसेप्ट को आप kidney के साथ समझने की कोशिश करो। मान लो कि अगर आप नींद कम लेते हो या नींद कम आती है, सो नहीं पाते हो, रोज़ 2-3 घंटे सो पाते हो, या फिर रात को आपको 2 या 3 बार यूरिन के लिए उठना पड़ता है, तो दिक्कत क्या होती है कि बॉडी में एक चीज़ तैयार होती है जिसे हम कहते हैं स्ट्रेस।
आपकी बॉडी हमेशा आपको थकी हुई महसूस होगी, भारी महसूस होगी, कुछ काम करने का मन नहीं करेगा। और इसके साथ एक और चीज़ डेवलप होती है, वो है हाई ब्लड प्रेशर। अब सिर्फ हाई ब्लड प्रेशर बन रहा होता तो अलग बात थी, बट स्ट्रेस से एक और चीज़ भी पैदा हो सकती है, वो है डायबिटीज़। तो अगर हम देखें तो बीपी और शुगर ऐसे दो बड़े कारण हैं जिसकी वजह से 80% लोगों की kidney ख़राब होती है। तो अगर आपकी नींद प्रॉपर नहीं है तो हम क्या देखते हैं कि बॉडी में स्ट्रेस डेवलप हो रहा है और स्ट्रेस की वजह से जो बीमारियां पैदा हो सकती हैं वो पैदा हो रही हैं और वो लॉन्ग टर्म के अंदर kidney को नुकसान पहुंचाती हैं। अगर किसी भी टाइम में अगर आप दो रातें नहीं सोए कोई दिक्कत नहीं होगी, आप तीसरे दिन सो गए सब कुछ बराबर हो जाएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बट अगर यही हैबिट में बना रहता है, कॉन्टीन्यूसली बना रहता है, रोज़ रात को आपको उठना पड़ता है या नींद नहीं आती है, आपकी मेंटेलिटी डिस्टर्ब रहती है, स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा है, बीपी बन रहा है, शुगर बन रहा है, खाना आप खा नहीं रहे हो, कुछ अच्छा लग नहीं रहा, तो उसका इम्पैक्ट सिर्फ kidney पे नहीं पड़ता, पूरी बॉडी पे पड़ता है और kidney पर भी पड़ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि कौन सा ऑर्गन आपका वीक है। अगर ब्रेन आपका वीक है तो ब्रेन की आपको दिक्कत होगी, kidney वीक है तो kidney की दिक्कत होगी, लीवर खराब है, लीवर वीक है तो लीवर की दिक्कत होगी, डिपेंडिंग अपॉन कि कौन सा ऑर्गन आपकी बॉडी में सबसे कमज़ोर है, सबसे पहले टूटना शुरू करता है। तो आपने ध्यान क्या रखना है, अगर आप kidney failure के पेशेंट हो तो आपने अपनी नींद को देखना है, अपनी स्लीप को देखना है कि आपकी जो स्लीप है वो अच्छी हो, कम से कम आठ घंटे की नींद ज़रूर हो और वो उसमें कोई इंटरप्शन ना हो, या ना हो कि आपको रात को उठना पड़ता है क्योंकि आपको प्रोस्टेट की दिक्कत है, आपसे यूरिन होल्ड नहीं होता, या फिर आप कोई ऐसी मेडिसिन लेते हो सोने से पहले जिससे आपको बहुत ज़्यादा यूरिन आता है और पूरी रात भर आप उठते रहते हो। ऐसा आपने कुछ नहीं करना। अगर आपको प्रोस्टेट है, शुगर है, तो आपको ध्यान क्या रखना है कि आपने अपनी मेडिसिन जिनसे यूरिन की फॉर्मेशन ज़्यादा होती है छः से सात बजे तक आपने ले लेनी है और छः सात बजे के बाद आपने पानी का इंटेक बहुत कम कर देना होता है, जिससे आपकी बॉडी में यूरिन के रास्ते पानी जो एक्स्ट्रा है वो तो निकल जाए बट एक्स्ट्रा पानी बॉडी में भरे नहीं। इससे क्या होगा कि जब आप सोने का टाइम आएगा, दस बजने के आसपास का टाइम आएगा, तो आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा पानी नहीं होगा, यूरिन फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा नहीं होगी और रात को जो आपकी नींद टूटती है यूरिन करने के लिए वो कम टूटना शुरू होगी। अगर आप अपने शुगर लेवल को बहुत अच्छे तरीके से कंट्रोल करते हो तो भी आपके यूरिन फॉर्मेशन कम होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि जब बॉडी के अंदर शुगर के लेवल्स बढ़ते हैं तो हमारी बॉडी ज़्यादा यूरिन को पास आउट करना शुरू करती है, क्योंकि यूरिन के रास्ते हमारी बॉडी शुगर को कंट्रोल कर रही होती है, क्योंकि शुगर हमारी जब पेशाब से निकल रही है, यूरिन से निकल रही है, तो हमारे ब्लड के अंदर शुगर कम हो रही है। तो इस मैकेनिज्म को कंट्रोल करने के लिए भी आपको अपनी ब्लड शुगर को कंट्रोल करना होगा। प्रोस्टेट की दिक्कत के लिए आप जो मेडिसिन लेते हो उसे दोपहर में लेने की कोशिश कीजिए, आपको कोई दिक्कत नहीं होती। और कोई और दिक्कत है, मान लो फिर भी आपको नींद नहीं आती, तो आपको उस पर काम करना पड़ता है, आपको देखना पड़ता है कि किस चीज़ से, किस मेथड से, किस मेडिसिन से, किस फूड सप्लीमेंट से आपको नींद डेवलप होती है। आपको वो चीज़ को अपने डाइट में, अपनी रूटीन में डालना पड़ता है जिससे आपको नींद जो है वो डेली बेसिस पे अच्छे तरीके से आ जाए। अगर आप इतना कर लेते हो तो आपकी बॉडी में Anabolic एक्टिविटीज़ बढ़नी शुरू हो जाएगी, बॉडी की रिपेयर शुरू हो जाएगी। और kidney को क्या चाहिए?
जो खराब हो रही है उसे रिपेयर ही तो चाहिए, उसे Anabolic एक्टिविटी ही तो चाहिए कि आपकी बॉडी में Anabolic एक्टिविटी ज़्यादा हो। इसी वजह से हॉस्पिटल के अंदर विजिटिंग आवर्स बहुत छोटे होते हैं, आधा घंटा सुबह, आधा घंटा शाम, बाकी टाइम पेशेंट को हम अकेले रहने देते हैं। पेशेंट अपना आराम से रेस्ट करता है, सोता है, मैक्सिमम टाइम खाता है और सोता है, क्योंकि इससे हमारी बॉडी में रिपेयर वर्क फास्ट हो जाता है। अब मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप पूरा दिन सोते रहो, मैं आपको ये कह रहा हूँ कि 8-9 घंटे 10 घंटे की एक अच्छी सी नींद आप अपनी डेली बेसिस पे ज़रूर लो। आपकी बॉडी आपको भारी महसूस नहीं होनी चाहिए। अगर बॉडी आपकी आपको भारी महसूस हो रही है, आपकी बॉडी में आपको दर्द महसूस हो रहा है, तो आप कुछ ना कुछ गलत कर रहे हो। आपको अपनी नींद को ठीक करना पड़ेगा, अपनी बॉडी के अंदर Anabolic एक्टिविटीज़ को बढ़ाना पड़ेगा, और तब हमारी बॉडी में एक ऐसा एनवायरनमेंट तैयार होता है जहाँ पर हमारी बॉडी रिवाइव कर पाती है। अब बॉडी के रिवाइव करने का मतलब है कि kidney का भी रिवाइव करना, और वही तो हमें चाहिए होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से नींद के बारे में, स्ट्रेस के बारे में आप समझ गए होंगे कि किस तरह से प्रॉपर स्लीप ना लेने से बॉडी में स्ट्रेस डेवलप होता है, उसे बीमारियां होती हैं और उससे हमारी बॉडी में Catabolic एक्टिविटीज़ बढ़ जाती है, और जबकि हमें चाहिए Anabolic एक्टिविटीज़। तो फिर भी आपके माइंड में कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना चाहते हो, डॉक्टर्स अवेलेबल है, मैं भी अवेलेबल हूँ, मुझसे भी आके आप मिल सकते हैं। और इसी के साथ आप सबसे चलने की आज्ञा चाहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।